दोस्तों आज हम बताने वाले हैं आपको अगर अभी आप तक बैंक में आपको इंटरनेट का चार्ज लग रहा था एटियम का चार्ज लग रहा था और पैसा डिपोजेट करने का चार्ज अभी तक नहीं लग रहा था आपको अगर आप पैसा जमा करने जाएंगे बैंक में तब भी आपका चार्ज ही लगेगा और वो कितना लगेगा इस सारी जानकारी में आपको देने वाला हूँ या आपको बहुत ही बड़ी हर एक सर्विस पर आप बैंक की जो भी सर्विस यूज़ कर रहे हैं उस पर आपको पैसा देना पड़ेगा ये बैंकों के एक चेतावनी है अब अगर ये रूल बैंकों ने ला दिया तो आप अगर पैसा जमा करने जा रहे हैं तो उस पर भी आपको चार्ज देना होगा खुल मिलाकर अपना ही पैसा और अपने सभी को चार्ज देना पड़ेगा तो इसी का डेटेल के बारे में बात करेंगे तो बने इस वोडियम लगाता है पूरी न्यूज आपको मैं बताऊंगा क्या कैसा रूल चाहें क्या रूलेशन चाहें तो प्लीज सेनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें इस न्यूज को पढ़ने के लिए आपको आना होगा moneybust.com पर जैसे आपर आते हैं बैंक में पैसा जमा करने पर भी देना हुआ चार्ज बैंकों ने दी मोदी सरकार की धंकी बैंक सर्विस के लिए कस्टमर को चुकाने होगी कीमत आपको मैं पढ़के बताता हूँ अब आपको ATM से पैसा निकालने हैं बैंक में पैसा deposit करने और चेक बुक के लिए भी चार्ज देना पड़ेगा बैंकों ने मोदी सरकार को धंकी दिये कि अगर सरकार ने 40,000 करोड़ रुपए का tax notice वापस नहीं लिया तो भी customer को भी free service नहीं देंगे यानि आपको बैंक में किसी भी तरह की सेवा के लिए चार्ज देना होगा अगर बैंकों ने अपनी धंकी पर अमल किया तो इससे आम आदमी के लिए बैंकिंग सेवाएं बहुत महँगी हो जाएंगे अपरैल में डारेक्ट रेट जनरल आफ गुड्स एंड सर्विस टैक्स डी जी जी जेस्टी ने बैंकों को फ्री सर्विस पर चार हजार क्रोलों का सर्विस टैक्स चुकाने का नोटित दिया था इस मामले पर वित मंतराले और बैंकों के बीच बाची हो चुकी है लेकिन अब तक इस मसले पर समाधान नहीं हुआ है वहीं बैंकों का कहना है कि अगर उनकों फ्री सेवाओं पर सर्विस टैक्स दिना पड़ा तो वे कश्वार को भी कोई भी फ्री में सर्विस नहीं देंगे हिंदू बिजनिस लाइन की एक रिपोर्ट के मताबित अब यह मामला प्रधानमंदरी कारेड़ तक पहुँच गया है प्रधानमंदरी कारेड़ बैंकों और वित मंतरालें को अधकारियों के शाथ मिलकर इस मामले पर समाधान करने का प्रयाश करेंगे बैंकों के इन फ्री सर्विस पर पढ़ेगा असर बैंक अदकारों ने चेतावनी दिये अगर उनको 40,000 कौड रुपए सर्वेट टैक्स देने को मंजूर किया गया तो वे सभी फ्री सर्वेश बंद कर देंगे इससे ग्रांकों को चेकबोक एटियम से पैसा निकालने पैसे बैंकों पैसा जमा कराने और जंधन अकाउंट के लिए भी चार्ज देना पड़ाएगा आपको सरकार निकालेगी कोई न कोई रास्ता तो यहाँ पर सरकार कुछ न को रिष्प्रियाश जरूर करेगी लेकिन मिनमा अकाउंट है बैलेंस चार्ज को लेकर बैंकों को पहले सी हो रही है आलोशना जो मिनमा अकाउंट का भी आपने पता हुए अगर आप कम से कम पैसा रख हो सकता है पैसा जमा करने पर भी देना पड़े अगर इनक सरकार के साथ समझाता जो भी इनकी टेंप से कंडिशन नहीं मानी गई तो यह बहुत बड़ा कदम होगा बैंकों को और इससे आम आदमी को बहुत परेशानी मिलेगी हम सभी लोगों को तो मैंने सोचा आप लोग